नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजदीप सजवान और आज हम बात करेंगे Mahabharat सीरियल में महावीर अभिमन्यु की पत्नी उत्तरा का किरदार निभाने वाली अभिनेत्री Varsha Usgaonkar जी के बारे में कि कैसे मिला था उन्हें Mahabharat सीरियल में उत्तरा का किरदार। साथ ही साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि Mahabhart और श्री कृष्णा जैसे धारावाहिकों से जुड़े हुए कलाकारों के बारे में आपको जानकारी मिलती रहे।
<laughs> तुम्हारे वाक्य भी तुम्हारे बाणों की ही भांति अचूक हैं। तुम्हें युद्ध कला के कितने व्यू आते हैं?
बस एक व्यू को छोड़ दो तो सारे व्यू।
दोस्तों, Varsha Usgaonkar जी एक भारतीय फिल्म अभिनेत्री है जो कि कई बॉलीवुड और मराठी फिल्मों में काम कर चुकी है। इसके अलावा वह एक मॉडल और सिंगर भी है। उनका जन्म 28 फरवरी 1965 को गोवा में हुआ था और उनके पिता का नाम ए के एस उसगांवकर है जो कि एक नेता है। वहीं उनके पढ़ाई लिखाई की बात करें तो उन्होंने अपनी स्कूली पढ़ाई Dempo higher secondary school Panaji से पूरी की। उसके बाद वे आगे की पढ़ाई करने के लिए गोवा यूनिवर्सिटी चले गई। बचपन से ही उन्हें अभिनय का काफ़ी शौक था, इसलिए उन्होंने अपना करियर अभिनय में ही बनाने का निश्चित किया और उसके बाद उनके पिता के एक दोस्त ने उन्हें मराठी थिएटर से इंट्रोड्यूस कराया और उन्होंने अपने अपने करियर की शुरुआत सुपरहिट मराठी प्ले में एक मुख्य अभिनेत्री की भूमिका निभाकर की। उसके बाद उन्होंने कई मराठी फिल्मों में भी काम किया। अपने बेहतरीन अभिनय के दम पर वह उस समय मराठी फिल्मों की एक बड़े अभिनेत्री भी बन गई। मराठी फिल्मों में अपने अभिनय से सबका दिल जीतने के बाद 1988 में उन्होंने Mahabharat सीरियल में उत्तरा का किरदार भी निभाया। लेकिन उन्हें Mahabharat सीरियल में उत्तरा का किरदार कैसे मिला, इसके पीछे भी एक दिलचस्प किस्सा है। दरअसल एक बार जब उनके घर कुछ मेहमान आए थे तो वे शूटिंग देखने की जिद करने लगे और वे शूटिंग देखने के लिए Mahabharat सीरियल के सेट पर चले गए। उस समय वहां पर अभिमन्यु के साथ एक सीक्वेंस की शूटिंग चल रही थी और वहां पर अभिमन्यु की पत्नी का किरदार निभाने के लिए एक अभिनेत्री की ज़रूरत थी। इसके लिए शर्त यह थी कि, कि वह शास्त्रीय नर्तकी होनी चाहिए। तभी वर्षा जी पर गुफी पेंटल की नज़र पड़ी और उन्होंने वर्षा जी को उत्तरा का किरदार निभाने को कहा, क्योंकि वह एक अच्छी डांसर थी और मराठी सिनेमा का एक जाना माना नाम थी और वर्षा जी ने भी इस किरदार को निभाने के लिए हाँ कर दिया।
हम्म, तुमने ठीक से हट नहीं की होगी।
उनकी मुस्कान हट करने कहां देती है किसी को।
Mahabharat सीरियल में उनके उत्तरा के किरदार को लोगों द्वारा काफ़ी ज़्यादा पसंद किया गया। हालांकि Mahabharat सीरियल में उत्तरा का किरदार ज़्यादा लंबा नहीं था, लेकिन फिर भी वह लोगों का दिल जीतने में सफल रही। Mahabharat सीरियल में उत्तरा का किरदार निभाने के बाद उन्होंने 1990 में दूरदर्शन पर प्रसारित होने वाले शो लक्ष्मी बाई में लक्ष्मी का किरदार निभाया था। वहीं फिल्मों की बात करें तो उन्होंने कई फिल्मों में भी काम किया, जैसे उन्नीस सौ बानवे की फिल्म हनीमून, उन्नीस सौ इक्यानवे।
की फिल्म साथी, 1990 की फिल्म सेजरी सेजरी और उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई फिल्म परदेशी और तिरंगा जैसी कई सुपरहिट फिल्मों में भी काम किया। इसके अलावा वर्षा जी अक्षय कुमार के साथ फिल्म हत्या में भी काम कर चुकी है। ये फिल्म 2004 में रिलीज हुई थी, लेकिन ये फिल्म फ्लॉप हो गई। इसके बाद वे हमें बहुत ही कम बॉलीवुड फिल्मों में नजर आई। हालांकि इस दौरान उन्होंने कई मराठी फिल्मों में भी काम किया। वहीं वर्तमान समय की बात करें तो अब वह फिल्मी दुनिया से दूरी बना चुकी हैं। वहीं उनके निजी जीवन की बात करें तो उन्होंने सन 2000 में अजय शंकर से शादी कर ली थी और अब वह उन्हीं के साथ रहती है। दोस्तों, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद।